Hello students, my name is Avinashjadon, welcome to my channel Tez Padai। और आज मैं लेकर आया हूं बहुत ही इंपॉर्टेंट Class10 Chapter 11 Ex.11.2 का क्वेश्चन नंबर 6, जो कि काफ़ी डिफिकल्ट है। एनसीईआरटी का इस एक्सरसाइज का सबसे डिफिकल्ट क्वेश्चन यही है। इसको बच्चे काफ़ी बार परेशान होते हैं इसको करने में। आइए इसको शॉर्ट ट्रिक से बड़ी आसानी से समझते हैं। तो BC सबसे पहले हमें एक ABCD triangle दे रखा है जिसमें राइट एंगल right triangle है इन विच AB 6 सेंटीमीटर है, BC 8 सेंटीमीटर है और एंगल B कितने का है, 90 डिग्री का है, जो कि हमें मालूम है राइट एंगल ट्राइंगल में 90 डिग्री का एंगल होता है। BD is perpendicular from B on AC, मतलब BD एक परपेंडिकुलर है जो कि B पर B से निकलेगा और AC पर टच करेगा। ठीक, the circle through BCD is drawn, और हमें ऐसा सर्किल ड्रॉ करना है जो कि BCD से होता हुआ जाएगा। Construct the tangent from A to this circle. अब जो भी सर्किल इस BCD को ड्रॉ करता हुआ मतलब छूता हुआ जाएगा, उसी से उस ए पॉइंट से जो टेंजेंट निकलेगा वो उसका टेंजेंट होगा। ठीक है, तो फटाफट हम इस क्वेश्चन को करते हैं। सबसे पहले ए टेंजेंट निकालने के लिए सबसे पहले हमें एक ट्रायंगल ड्रॉ करना पड़ेगा जो कि एक राइट एंगल ट्रायंगल है। तो सबसे पहले हमें BC लेनी है, कितनी, 8 सेंटीमीटर। तो यहाँ से मैंने BC 8 सेंटीमीटर ड्रॉ कर लिया। तो यहाँ से मैं रखूँगा और यहाँ से 8 सेंटीमीटर का एक आर्क लगा दूँ। ठीक है, ये 8 सेंटीमीटर हो गया। अब यहाँ से ये क्या है, BC लाइन सेगमेंट जो कि 8 सेंटीमीटर का है। अब यहाँ से 90 डिग्री एंगल B से ड्रॉ करना है। तो यहाँ से मैंने एक 90 degree by the use of protractor हम इसको यूज़ करके इस पर एक 90 डिग्री ड्रॉ कर लेंगे। फटाफट एक 90 डिग्री का एंगल बनाते हैं। ये बन गया एक हमारा 90 डिग्री का एंगल। ठीक है, बी से। अब AB कितना दे रखा है, 6 सेंटीमीटर। तो फटाफट हम यहाँ से उठाते हैं, AB को 6 सेंटीमीटर लेते हैं। ये आ गया हमारा 6, लोडेड है। फटाफट हम यहाँ रखते हैं और इसको यहाँ से कट कर देते हैं। ठीक है, अब यहाँ से कट करने के बाद इस ए पॉइंट को हम सी पॉइंट से क्या कर देंगे, ज्वाइन कर देंगे। अब क्योंकि हमें सर्किल बनाना है तो सर्किल के लिए हमें बाइसेक्टर बनाना पड़ेगा, तभी हम the circle through B C D is drawn कर पाएंगे। तो फटाफट हम इसका एक बाइसेक्टर लेते हैं, ये हाफ यहाँ से भी और यहाँ से भी, उसी तरीके से यहाँ से एक आर्क और यहाँ से भी एक आर्क। ठीक है, अब इन दोनों आर्क को आपस में क्या कर देना है, ज्वाइन कर देना है। जैसे ही ये ज्वाइन होंगे वैसे ही ये लाइन किस में कट हो जाएगी, फोर फोर सेंटीमीटर में कट हो जाएगी। अब यहाँ से हमें क्या करना है, इस 4 सेंटीमीटर से, इस 4 सेंटीमीटर से हमें एक सर्किल ड्रॉ कर लेना है जो कि बी, सी और डी, जो डी बनेगा वो अभी हम बताते हैं कैसे बनेगा, वो 90 डिग्री बनेगा। और 90 डिग्री अभी थोड़ी लेट बनाएंगे क्योंकि B D is perpendicular from B on A C. ठीक है, तो फटाफट हम सबसे पहले इसका एक सर्किल बनाते हैं जो कि यहाँ से मैंने मेज़र किया अब ये वाला सर्किल घूमता हुआ सी से टच होता हुआ जाएगा। देखिए मेरा टच नहीं कर रहा है, इसका मतलब ये क्या है, गलत है। थोड़ा सा मुझे और कम लेना था इसको, क्योंकि ये कुछ इस टाइप से जाता है, ठीक है। तो उसके बाद ये यहाँ से टच होता हुआ निकलता है, देखिए कुछ इस टाइप से। थोड़ा सा मिस्टेक है एक सेंटीमीटर का, ठीक है। आप इसको करेक्ट कर सकते हैं, बस इसी को घुमाना है बिल्कुल इस तरीके से, ठीक। अब यहाँ से जैसे ही इससे टच होगा बी और सी से, हमें एक डी लाइन, एक डी जो कि यहाँ से परपेंडिकुलर है, तो बी से हम इसको काटेंगे और ये कितने का बन जाएगा, बाय 90 डिग्री, ठीक है। अगर आपको इसको पहले बनाना है तो आप इसमें 45 डिग्री का एंगल ड्रॉ कर लें। देखिए 45 डिग्री का एंगल आप ड्रॉ करेंगे तो ये आपका बन जाएगा। तो यहाँ पर हमने क्या किया, एक लाइन खींच दी जो कि क्या है, यहाँ से कट कर रही है, और ये कितने डिग्री का एंगल है, 90 डिग्री का एंगल है, ठीक है। अब यहाँ से ये 90 डिग्री जो गिरा है परपेंडिकुलर, जो बी डी परपेंडिकुलर है फ्रॉम बी ऑन ए सी, ठीक है। अब इसके बाद हमें क्या करना है, जो ए पॉइंट है उससे एक स्ट्रेट लाइन इस पॉइंट तक टच कर देनी। इस पॉइंट को हम कोई नाम दे देते हैं, डी लाइन दे देते हैं इसको, डी नाम दे दिया इस लाइन को। अब हमें क्या करना है, इस ए डी लाइन को फिर से बाइसेक्ट करना है क्योंकि हमें एंगल ए निकालना है। तो हमने क्या किया, यहाँ से एक ज़्यादा लेके, आधे से ज़्यादा लेके एक आर्क इधर और एक आर्क इधर, उसी तरीके से इस पॉइंट से भी एक आर्क इधर, एक आर्क इधर और दूसरा आर्क इधर, ठीक है। अब दोनों आर्क को आपस में क्या कर देना है, ज्वाइन कर देना है। मैंने इस पॉइंट को इस पॉइंट से क्या कर देना है, ज्वाइन। अब ये पॉइंट ज्वाइन होने पर ये लाइन यहाँ पर कुछ कटी है, इस पॉइंट को देंगे हम पॉइंट ई, ठीक है। अब पॉइंट ई देने के बाद हमें बस अब इस सर्किल से, इस पॉइंट से इसको मेज़र कर लेना है and then draw a circle. देखिए ड्रॉ हो गया सर्किल। अब जैसे ही ये सर्किल ड्रॉ हुआ है, ये सर्किल ने दो पॉइंट पर काटा। पहला पॉइंट तो आपको साफ मालूम है, वो पहले से ही बना हुआ था 90 डिग्री का, तो एक टेंजेंट तो हमारा ए बी हो गया। दूसरा टेंजेंट हमारा कुछ यहाँ पर बना है जिसको हम बोलेंगे ए एफ, ठीक है। तो यहाँ से मैंने एक लाइन खींची जो कि क्या है, ए एफ की है, ठीक है। तो ये बन गया A B and A F are the tangent of circle, tangent of the circle. कोई भी प्रॉब्लम है कमेंट करिए, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करे बिना ना जाइए।